हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल लक्षमी के रसोई यह हमने जो पिछली वीडियो में खोवा बनाया था यह वो खोवा है आज हम इससे बनाएंगे गुलाब जामुन इसके लिए हमने यह खोवा लिया है और हम लेंगे अब मैदा और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मैदे को खोवे के साथ अब यह हमारा खोवा थोड़ा सा गीला है इसके इसलिए हमने थोड़ा सा मैदा इसमें और एड़ कर दिया है इसको हम अच्छे से मिला के और इसका सॉफ्ट आटा गुन लेंगे अब हमने यह खाने वाला सोड़ा लिया है आदी चमच इसको भी इसमें मिक्स करेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करना है ताकि उसमें एक भी गाठे ना बने देए हमारे गुलाब जामुन का आटा बनके तियार हो गया है अब हम चास्नी बनाएंगे कड़ाई में हमने यह चीने डाल लिया आदा किलो अब इसमें हम पाने डालेंगे तीन ग्लास हमने इसमें पाने डाला है हमने चास्नी बनने के लिए रख दिया है और गैस भी चालू कर दिया है जब तक हमारी चास्नी गरम हो रही है हम अपने आटे के गोल्य त्यार करेंगे इस तरह चोटी यह त्यार करेंगे हमारी चीनी सारी मेल्ट हो गई है इसमें से चास्नी में से यह देखिए यह देखिए हमारी राशिपी के बीचे मोर आया तो हम मोर के भी मजे ले रहे हैं यह देखिए मोर हमारी च्छत्त आया हुआ है हम फिर से आगए अपनी वीडियो बनाने के लिए अब इसमें हम यह खाने वाला कलर डालेंगे चास्नी में यह देखिए इतना ऐतो सेritoश ले लिए इसको टालेंगे इसमेरी चासनी का अच्या आइगा अखा है कि यह मारे गॉलाब जामन के लिए वन आक़ त्यार कर अब हम इसको एक दूसरे बरतन में डाल लेंगे जैसने को जालू कर लिया है इस पर हम कड़ाए रखेंगे आप रिफाइंड हमारा गरम हो गया है इसको ज्यादा तेज गरम नहीं करना है मीडियम फ्लेम पर ही डालेंगे इनको हम अराम-अराम से हिलाएंगे अगर इसको तेज से हिलाएंगे तो ये खुल सकते हैं इनका ये देखिए अच्छे से मारे फ्राई हो गए हैं अब निकाल लेंगे और कितना प्यारा कलर आरा है इनका इसी तरह से हम और भी डाल देंगे और इनको हमने चास्नी में डाल दिया है इसी तरह से हम सभी रस गुलो को गुलाब जामून को फ्राई कर लेंगे हमको गुलाब जामून को धीमी आज पर ही सेखना है और कम कम करके ही सेखना है अब हम इसको चासनी में डाले यह देखिया हमारे फूल के त्यार भी हो गए है अच्छे से डाल रॉन को इसी तरह से हमारे जो बच गए हैं वो भी हम फ्राइ कर लेंगे यह देखिये फ्रैंट्स हमारे सारे गुलाब जमूर बनके त्यार हो गए है और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और यह देखे कितने ज्यादा स्पंची बने है यह अभी मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे यह देखे यह बहुत ही टेस्टी बने है आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जाल से जादा सेयर करें और कमेंट्स भी करें और अपने फ्रेंडों को सबको सेयर करें ओके थैंक यू बाइ बाइ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में